आज की bollywood quiz में सवाल यह है कि amitabh bachchan और shashi kapoor के साथ खड़े हुए ये तीसरे इंसान कौन है? 50-50 चांस है कि आपने शायद इन्हें पहचाना हो या शायद नहीं, क्योंकि आज ये ऐसे नहीं दिखते जैसे ये इस तस्वीर में दिख रहे हैं। ये कौन है ये मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। मैं हूं rahoul, this is 70mm with Rahul. आज की bollywood quiz का फोकस है ये साहब। ये कौन है, मैं कुछ हिंट्स देता हूं। इनके पिताजी एक बहुत ही बड़े फिल्म प्रोड्यूसर थे और मेरे पास एक तस्वीर है जहां ये साहब हेमा मालिनी के साथ खड़े हुए हैं, कुछ गुफ्तगू चल रही है। हेमा मालिनी की तस्वीर से एक बात याद आई। एक बहुत ही फेमस फिल्म थी, 1975 में रिलीज हुई थी। हेमा मालिनी उस फिल्म का हिस्सा थी। उस फिल्म में amitabh bachchan भी थे, Dharmendra भी थे और अमिताभ एंड Dharmendra के साथ इन साहब की एक तस्वीर है मेरे पास जिसे आपको देखना चाहिए। इस वीडियो की शुरुआत में आपने shashi kapoor एंड amitabh bachchan को इन साहब के साथ देखा था। shashi kapoor के बेटे कुणाल कपूर की शादी इन साहब की बेटी शीना से हुई थी और जिन्होंने इनका नाम अभी तक गेस नहीं किया है, let me tell you, इनको भारत सरकार की तरफ से पद्मश्री भी मिला है और फिल्म फेयर का लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड भी मिला है। ये और कोई नहीं बल्कि फिल्म प्रोड्यूसर जीपी सिप्पी के बेटे, फिल्म शोले के डायरेक्टर ramesh sippy हैं। और जो तस्वीर मैंने आपको दिखाई थी फीचरिंग amitabh bachchan एंड shashi kapoor, वो फिल्म शान से थी जिसके भी डायरेक्टर ramesh sippy ही थे। आप लोगों ने एक चीज नोटिस की होगी, ramesh sippy की फिल्मों के जो विलेंस थे वो बड़े ही फेमस हुए। इनफैक्ट हीरो से भी ज्यादा पॉपुलर, चाहे वो शोले के गब्बर सिंह हो या फिल्म शान के शाकाल। और शाकाल के बारे में मैंने इस वीडियो में बात की है, इसको जरूर देखना। Take care, Tata.